Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Daybook में रहते हुए Transactions से संबंधिक क्या काम किये जा सकते हैं इसके पहले वाली दो वीडियो में आपने जाना कि Daybook क्या है, इसे कैसे देखते हैं साथ ये Daybook में Configuration के साथ अन्य Options का उप्योग कैसे करते हैं आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि Daybook में रहते हुए Transactions से संबंधित कौन-कौन से काम किये जा सकते हैं ध्यान रखें, Daybook की इसके पहले वाली दो वीडियो और ये वीडियो बहुत ही मातपून हैं क्योंकि इन तीनों में बताएंगे options आपको कई जगह पर बहुत काम आएंगे अभी हम Gateway of Delhi पर हैं, Daybook के लिए K प्रेस करें अब वित्तिय वर्ष यानि Financial Year की शिरुवात से लेकर जहां तक हमने transactions किये हैं वहां तक की report देखने के लिए Altar और F2 की प्रेस करेंगे अब यहां पर From में Space Bar प्रेस करके Enter प्रेस करें और इसी तरह 2 में भी Space Bar प्रेस करके Enter प्रेस करें देखिए यहां सभी vouchers दिखाई पड़ रहे हैं यहां F4 की सहायता से Cells voucher सेलेक कर लें अब F12 से कुछ configuration कर लेते हैं चलिए सबसे पहले देखते हैं कि आपने जो vouchers बनाई हैं यदि आप उन में से किसी voucher को देखना चाहते हैं या किसी voucher में कुछ पदलाव यानि alteration करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं उसके लिए आप वाउचर पर जाकर Enter प्रेस करें देखिया हम जिस voucher पर गए थे वो उपन हो गया है यहां से आप जो भी alteration करना चाहें जैसे पार्टी का नाम, stock item, quantity या rate इत्यादी में जो भी परिवर्तन करना चाहें कर सकते हैं साथ यह दिया आप कोई नया item जोड़ना चाहते हैं या कोई item delete करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं जैसे हम इसमें पहला item delete करना चाहते हैं तो उस पर जाकर delete button press करके item का नाम delete कर देंगे फिर enter press करेंगे देखे पहला item चला गया और उसकी जगह पर दूसरा item जो की नीचे था वो आ गया है अब यदि आप इसे भी बदलना चाहते हैं तो space bar प्रेस करें और दूसरा item select कर ले यदि आपको इसमें कुछ stock items और लेना हो तो वो भी आप ले सकते हैं अब हम इस voucher को control और a keys प्रेस करके accept कर लेते हैं चले अब देखते हैं कि यदि आप किसी voucher को delete करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं किसी voucher को delete करने के पहले हम आखरी voucher का number देख लेते हैं जो कि 6 है अब जिस voucher को आप delete करना चाहते हैं उस पर जाकर alter और d keys प्रेस करें जैसे यहां हम दो नंबर के voucher पर जाकर alter और d keys को प्रेस कर रहे हैं ऐसा करते ही एक confirmation window आएगी यदि आप वाकई में delete करना चाहते हैं तो yes के लिए y या enter प्रेस करें और यदि delete नहीं करना चाहते हैं तो no के लिए end प्रेस करें हम इसे delete करना चाहते हैं इसलिए y प्रेस कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही वह voucher delete हो गया और उसके बाद कि सभी vouchers के numbers भी change हो गये हैं जो कि हम आखरी voucher का number देख कर समझ सकते हैं पहले आखरी voucher का number 6 था जो कि अब बदल कर 5 हो गया है यहां पर एक महत्वण बात समझ लें कि सेल्स वाउचर के स्थान पर यदि कोई और वाउचर होता तो वाउचर नंबर बदल जाना बड़ी समस्या नहीं होती पर सेल्स वाउचर के नंबर बदल जाना बड़ी समस्या हो सकती है क्योंकि हम इन सेल्स बिल के प्रिंट अपने कस्टमर्स को दे चुके हैं और उनके record में हमारे जो bill number हैं और हमारे record में जो voucher यानि बिल number हैं वाउचर डिलीट करने से अब वे अलग-अलग हो गए हैं जो की गलत है उदारें के लिए हमने customer को जो bill number 6 का print दिया था उसका number अब हमारे यहां 5 हो गया है यानि एक ये bill के दोनों के records में अलग-अलग number हो गए हैं जो की गलत है यहां हमारा कहने का मतलब यह है कि डिलीट का उपयोग जब भी करें सोच समझ कर करें खासतोर पर sales vouchers के case में टैली ने किसी sales bill को डिलीट करने से होने वाली समस्या का एक सरल समाधान cancel भी दिया है इसका फाइदा यह है कि इसका उपयोग करने से bill numbers पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता आए इसका उपयोग आपको करके बता देते हैं उपयोग करने से पहले आखरी voucher number देख लेते हैं जो कि 5 है अब voucher को cancel करने के लिए voucher पर जाकर alter और x प्रेस करें confirmation window आ रही है यहाँ yes के लिए y प्रेस करें देखें यहाँ voucher की details चली गई है और सिर्फ cancel लिखा आ रहा है साथ ही देखें आखरी बिल नंबर 5 पहले की ही तरह अपनी जगह पर है उसमें कोई चेंज नहीं हुआ है यानि डिलीट के इस्थान पर cancel करने से बिल नंबर में कोई भी changes नहीं होते हैं बविशी में यदि आप चाहें तो cancel voucher को select करके open करें और उसकी जगह दूसरा transaction record कर सकते हैं आगे समझने के लिए हम F4 प्रेस करके all items select कर रहे हैं आईए अब समझते हैं add voucher की प्रक्रिया को माल लेजिए कि हमें एक मई को कोई payment प्राप्थ हुआ था जिसके entry करना हम भूल गए थे तो अब हम जिस voucher के बाद उसी type का एक voucher और बनाना चाहते हैं जैसे कि हम इस receipt voucher जिसका नंबर दो और तारीख एक मई है इसके बाद इसी तारीख में एक और receipt voucher जिसका नंबर तीन हो बनाना चाहते हैं तो हम इस voucher पर जाकर alter और एक इसको प्रेस करेंगे आप उस voucher पर जाकर alter और एक प्रेस करें जिसके बाद आप नया voucher बनाना चाहते हैं देखिए हमने receipt voucher select किया था तो यहाँ receipt voucher creation screen आ रही है साथ ही उसका अगला number 3 और तारीख एक मैई ही आ रही है अब यहाँ से हम voucher बना सकते हैं हम escape की से वापस चलते हैं एड वाउचर का एक और मुख्यू फ्योग है जब आप डे बुक पर होते हैं और उस समय यदि आप किसी भी तारीख में किसी भी टाइप का कोई वाउचर बनाना चाहते हैं तो आल्टर के साथ एक की को प्रेस करें ध्यान रखें इसके लिए आपको किसी भी वाउचर पर जाने की ज़रूरत नहीं है अब आल्टर और एक की प्रेस करेंगे देखिए अकाउंटिंग वाउचर क्रियेशन स्क्रीन आ गई है यहाँ पहले आप जिस तरह का वाउचर बनाना चाहते हैं उसे राइट बटन बार या शॉटकट की साहता से सिलेक करें तारीख पदलें और फिर अपना वाउचर बना ले मालीजे हमने एक सिटमबर दो हजार बीस को रमी शर्मा को सिटमबर माँ दो हजार बीस का ओफिस का किराया दस अजार रुपए नगत दिया आए इस ट्रांजिक्शन को रिकॉर्ट कर लेते हैं देखिए अकाउंटिंग वाउचर क्रियेशन स्क्रीन आ रही है हम F5 प्रेस करके पेमिन्ट वाउचर ले आते हैं अब F2 की सहायता से तारीख बदल लेते हैं अब वाउचर बना लेते हैं अब इसे एकसप्ट कर लेते हैं आए अब अगला शॉटकट समझ लेते हैं अभी हमने जो ओफिस किराय पर लिया है उसका किराया प्रतिमा देना होगा और हम चाहते हैं कि इसके लिए हमें वाउचर बनाने की पूरी प्रक्रिया दोहरानी ना पड़ी तो उसके लिए हम वाउचर का डुप्लिकेट बना सकते हैं Duplicate voucher बनानी के लिए पहले आप just voucher का duplicate बनाना चाहते हैं उस पर जाए और alter or two keys को press करें देखिए हमने just voucher पर जाकर alter or two keys को press किया था यहां उसका duplicate आ गया है अब इसमें जो भी चिंजिस करना हो वो हम कर सकते हैं हम F2 की प्रेस करके तारीख बदल रहे हैं और Enter प्रेस करते हुए narration पर आ गए हैं narration के आखिर में यदि कुछ टाइब करना चाहते हो तो End की प्रेस करें और यदि प्रारंभ में कुछ टाइप करना चाहते हों तो हूम की प्रेस करें और बीच के लिए लेफ्ट एरो या राइट एरो की का उप्योग करें यहां हम अक्टूबर महा का किराया दे रहे हैं तो सिटमबर 2020 को बदल कर अक्टूबर 2020 कर रहे हैं ध्यान रखें किसी शब्द को हटाने के लिए डिलीट या बैक स्पेस की का उप्योग करें अब इस वाउचर को एक्सप्ट कर लेते हैं तो इस तरह आप दुप्लिकेट वाउचर बना कर अपना समय बचा सकते हैं चलिए अब समझ लेते हैं इंसर्ट वाउचर की प्रक्रिया को कई पर ऐसा होता है कि हम कई सारी ट्रांसेक्शन्स रिकॉर्ड करते हैं तो बीच में कोई ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड करना भूल भी जाते हैं जैसे माल लीजिए हम एक अक्टूबर के पेमेंट वाउचर जिसका नमबर छे है कि पहले एक ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड करना भूल गए थे जो की इस प्रकार है एक अक्टूबर 2020 को हमने रमेश से एक टेबल 1000 रुपे नगत दे कर खरी दी तो आईए देखते हैं बीज में वाउचर कैसे इंसर्ट करते हैं इसके लिए जिस वाउचर के पहले आप ये वाउचर बनाना चाहते हैं जैसे कि हम एक अक्टूबर को पेमेंट वाउचर नमबर 6 की जगह पर ये वाउचर बनाना चाहते हैं तो उस पर जाकर alter और i key प्रेस करें, यह देखिए payment voucher creation window आ रही है, यहाँ voucher का वही नंबर आ रहा है जो voucher हमने select किया था, अब हम transaction record कर लेते हैं, अब इसे accept कर लेते हैं, देखिए हमने जिस voucher पर जाकर alter और i key को प्रेस किया था, वो नीचे आ गया है और उसकी जगह पर नया voucher आ गया है, अब यहाँ आपको एक confusion हो रहा होगा कि insert voucher और add voucher का उप्योग तो एक ही है, फिर यह अलग-अलग कैसे हुए, देखिए, add voucher का उप्योग हमने किसी voucher के बाद वाले नंबर पर voucher बनाने के लिए किया था, जबकि insert voucher का उप्योग हमने किसी निश्यत voucher नंबर पर कोई नया voucher बनाने के लिए किया है, चले आगे पढ़ते हो और अगला option देख लेते हैं, माली जे यहाँ दिखाई पढ़ रहे vouchers में से कुछ vouchers हम delete करना चाहते हैं, तो इन्हें एक-एक करके delete करने की बजाए एक साथ भी delete कर सकते हैं, इसके लिए पहले जिन vouchers को delete करना चाहते हो उन पर up या down arrow की से जाएं और space bar प्रेस करके उन्हें select कर लें, यह देखिए हमने चार voucher select कर लिए हैं, अब alter और डी प्रेस करेंगे, ऐसा करते ही पुछा जाएगा कि क्या आप select किये गए vouchers को delete करना चाहते हैं, यदि हाँ तो Y प्रेस करें, Y प्रेस करते ही select किये गए सभी vouchers delete हो जाएंगे, हमें यह vouchers delete नहीं करना है, इसलिए हम N प्रेस कर रहे हैं, कई बार ऐसा भी होता है कि आप गलती से कोई voucher select कर लेते हैं, जैसे कि अभी हमने इन चार vouchers में से इस voucher को गलती से select कर लिया था, और अब हम इसे deselect करना चाहते हैं, तो इस voucher पर जाकर space bar प्रेस करें, यह देखिए selection हट कया है, और यदि आप select किये गए सभी vouchers को एक साथ deselect करना चाहते हैं, तो इस cap की प्रेस करें, ऐसा किरते ही selection हट जाएगा, यदि किसी कारण से आप सभी vouchers को एक साथ select करना चाहते हैं, तो control और space bar प्रेस करें, यह देखिए सभी vouchers select हो गए हैं, और यदि आप इन एक deselect करना चाहते हैं, तो उसके लिए फिर से control और space bar प्रेस करें, तो दूस्तों इस वीडियो में हमने आपको कुछ shortcuts बताए हैं, उनको एक बात फिर से short में बता देते हैं, किसी voucher को alter करने के लिए उस पर जाकर enter प्रेस करें, वो voucher open हो जाएगा, आप अपनी ज़रूरत के अनुसार उसमें changes करके उसे accept कर लें, किसी voucher को delete करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और d प्रेस करें, और फिर enter प्रेस करें, किसी voucher को cancel करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और x प्रेस करें, और फिर enter प्रेस करें, किसी भी voucher के बाद उसी प्रकार का अगली नंबर का voucher बनाने के लिए उस पर जाकर alter और A कीज प्रेस करें या फिर किसी भी प्रकार का नया voucher लाने के लिए यानि add voucher के लिए alter और A प्रेस करें किसी voucher का duplicate बनाने के लिए उस voucher पर जाकर alter और 2 प्रेस करें किसी इनिशियत वाउचर नमबर के स्थान पर उसी नमबर का उसी टाइप का नया वाउचर बनाने के लिए यानि इंसर्ट वाउचर के लिए उस वाउचर पर जाकर और आई प्रेस करें किसी वाउचर को सिलेक्ट करने के लिए उस पर जाकर स्पेस बार प्रेस करें Selected Vouchers को D Select करने के लिए पुना उस पर जाकर Space Bar प्रेस करें और यदि आपने बहुत से Vouchers Select किये हुए हैं तो उन्हें एक साथ D Select करने के लिए Skip की प्रेस करें दिखाई पड़ रहे सभी Vouchers को एक साथ Select करने के लिए Ctrl और Space Bar प्रेस करें Selected Vouchers को एक साथ D Select करने के लिए फिर से Ctrl और Space Bar प्रेस करें या Skip की प्रेस करें इसी तरह के कुछ शॉटकट्स और भी हैं जो हम आपको अगली वीडियो Legers को कैसे देखें में बताएंगे इस वीडियो में और इसके पहले वाली दो वीडियो में आपने डे बुक के बारे में जाना इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको रिपूट्स हैटिंग के अंतर गताने वाली Accounts Books में लेजर के बारे में बताएंगे ंगे स्टैर स्नュाथ